तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस शो के ज़रिए हम ख्याल रखते हैं आपके कमाई का, आपकी बचत का, आपके निवेश का और आपके खर्च का भी। जब बात हो खर्च की तो हाल ही में अभी खबर सुनने में आ रही है कि Online Shopping में थोड़ी सी कमी आती हुई दिखाई दी है, थोड़ी सी सुस्ती दिखाई दे रही है। अब ये सुस्ती किस वजह से है? क्योंकि कोविड के दौरान तो धड़ल्ले से हमने देखा कि लोगों ने खूब Online Shopping की है और खूब ऑनलाइन इनफैक्ट कई पैमानों में हमारी ज़िंदगी हो गई है। लेकिन जो फ़िलहाल हमें वॉल्यूम्स में गिरावट दिखाई दे रही है, जो E commerce कंपनियां हैं उनकी ग्रोथ पर किस तरह से असर पड़ रहा है और साथ ही अगर लोग शॉपिंग नहीं कर रहे हैं तो क्या निवेश कर रहे हैं, आखिर किस तरह से लोगों की खर्च और बचत और निवेश की समझ है उसमें तब्दीली आई है, बदलाव आया है। इसी में हम इसी से हम शुरुआत करते हैं और हमारे साथ खास मेहमान जुड़ गए हैं Sanjeev Kumar, co founder, executive director, C E O Spice Money. Sanjeev, स्वागत है आपका हमारी इस बेहद खास पेशकश में। और ऑनलाइन दुनिया से जुड़े कई सारे मुद्दों पर आज हम बात करने वाले हैं, लेकिन Online Shopping में मंदी, ये जो मुद्दा है इस पर हम सबसे पहले बात करेंगे। और जो डेटा हमारे पास आ रहा है, तरह तरह की जो रिपोर्ट्स छपी है उसके मुताबिक हम सब जानते हैं कि भारत दुनिया का सबसे तीसरा सबसे बड़ा बाज़ार होगा जहाँ तक ऑनलाइन की बात है। और इसमें हमने देखा कि तेज़ी ज़बरदस्त आई कोविड के दौरान और कोविड के बाद जब ख़त्म हुआ तो कुछ समय हमने देखा कि जो Online Shopping या ऑनलाइन पर जो आपकी ज़िंदगी है, भले ही आप उस पर ख़रीदारी कर रहे हो या सेवाएं ले रहे हो, कुछ भी ले रहे हो, उसमें बहुत ज़्यादा अग्रेसिवली हमने बढ़त देखी है। लेकिन अब वहाँ पर कमी आती हुई दिखाई दे रही है। ये जो ट्रेंड है ये किस ओर आपको जाता हुआ दिखाई दे रहा है?
कविता जी नमस्ते। <clears throat> पहली बात तो मेरा ये मानना है that Covid Covid एक दौर एक दौर ऐसा दौर था जहाँ पर हमारे पास किसी के पास ऑप्शन नहीं थी और uh, मेरे हिसाब से एक ऐसा कैटलिस्ट था जो हम सबको ऑनलाइन की तरफ हर चीज़ में, it was not only shopping, केवल शॉपिंग नहीं, हर हर चीज़ में uh, हमने ऑनलाइन का जरिया अपनाया और इसलिए एक बढ़ोतरी मिली। uh, आपके डेटा के हिसाब से अभी uh, एक इसमें एक uh, नमी सी दिख रही है, लेकिन मुझे नहीं लगता इसमें इसका कोई एक कोई ऐसा एक कारण है, क्योंकि मेरे हिसाब से सारे ट्रेंड्स जो अगर आप देखें तो ये नंबर्स और बढ़ते ही जाएंगे। एक दो चीज़ें बहुत ज़रूरी, एक दो चीज़ें ज़रूर हुए हैं कुछ कुछ समय से जो बहुत इंटरेस्टिंग है। और पहला क्या था कि अक्सर पहले लोग E commerce में इसलिए जाते थे क्योंकि आपका जो प्रोडक्ट था वो सस्ता मिलता था, लेकिन धीरे धीरे अगर आप आप इस पे गौर करें तो क्या होने लगा कि ऑनलाइन पे भले जो भी प्राइस आपको पॉइंट कम मिलता था, वही प्राइस आपको बगल में एक दुकान में भी मिलना शुरू होने लगा और इसलिए प्राइस डिफरेंस जो पहले ऑनलाइन और दुकान में थी वो अब शायद बहुत हद तक कम हो चुकी है, इसलिए ये एक रीज़न ज़रूर है। लेकिन आ, मुझे नहीं लगता that online E commerce का जो मार्केट है वो घटेगा। मेरे हिसाब से ये और ही बढ़ता जाएगा और अगले पाँच से दस साल के अगर आप आप एक टाइम पीरियड देखें तो मुझे लगता है ये this this ये बहुत ज़्यादा ग्रो होने वाला है कविता जी।
ऑलराइट, तो फिलहाल दो हज़ार सत्ताईस तक अगर हम देखें तो साढ़े चार सौ मिलियन तक जो है ये पूरा बाजार जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन फिलहाल हम जो इम्पैक्ट देख रहे हैं ऑनलाइन बाजार में, आ, आ, समझना ये भी ज़रूरी है क्योंकि आप संजीव एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जहां पर बी एन पी एल की अगर आप आ, बात कहें, ठीक है, आप ई एम आईज़ की बात कहें, ज़ीरो या easy cost E M Is की बात करें, इस तरह की बहुत सारी आपको सुविधाएं मिल रही हैं ऑनलाइन भी अगर आप कोई भी चीज़ खरीदना चाहते हैं। और यहाँ पर मैं चाहूँगी कि हम प्रोडक्ट कैटेगरी वाइज भी दिखाएं कि कहाँ पर कितनी कमी आती हुई हमने देखी है और अलग अलग प्रोडक्ट कैटेगरीज में किस तरह से जैन से लेके मार्च तक का अगर हम समय देखें तो कितनी मंदी छाती हुई छा, छाई है। देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स में अगर हम देखें तो जनवरी से मार्च लगभग छत्तीस परसेंट, फैशन कैटेगरी में तेईस परसेंट, होम किचन में अगर हम देखें तो अठारह परसेंट। आगे अगर हम बढ़े इन्हीं कैटेगरीज में तो हेल्थ या फार्मा आप देखिए पंद्रह परसेंट, ब्यूटी पर्सनल ग्यारह परसेंट, आईवेयर में ग्यारह परसेंट। सबसे ज़्यादा मार यहाँ पर फैशन और इलेक्ट्रॉनिक की कैटेगरी को पड़ती हुई दिखाई दे रही है, लगभग छत्तीस और तेईस परसेंट। ये ऐसा दौर है जहाँ पर संजीव हम देख रहे हैं कि लोगों के पास बहुत सारे विकल्प हैं। अगर आप ठीक है, आने वाला जो आपका लॉन्गर टर्म का नज़रिया है वो तो यही कहता है कि ये जो पूरा कारोबार है वो बढ़ेगा, लेकिन कहीं ना कहीं हमने देखा है कि ऑफलाइन के जो रिटेलर्स हैं या जो ऑफलाइन बाज़ार है उसने भी ऑनलाइन को टक्कर देने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है। भले ही आप उनकी प्रीमियम ऑफरिंग्स की बात करें, आप उनकी सेल्स डिस्काउंट की बात करें, नए कलेक्शंस की बात करें, ऑफर्स की बात करें, फाइनेंस ऑफर्स की बात करें, कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि उन्होंने भी अपने आप को एक तो ऑनलाइन अपनी मौजूदगी दर्ज की है। बहुत सारे ब्रांड्स ने ये रियलाइज़ किया कि पैंडेमिक के दौरान बहुत ज़रूरी है कि आपकी ऑनलाइन प्रेजेंस भी हो as compare to those people जो सिर्फ ऑनलाइन थे। आ, आ, आने वाले वक्त में अगर ये ऑनलाइन का बाज़ार बढ़ेगा, जिसमें शायद आ, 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 कुछ चैलेंजेस हो सकते हैं, आ, लेकिन मोटा मोटा भविष्य आपके मुताबिक सुनहरा दिखाई दे रहा है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि आज की तारीख में जब आपके पास इतने सारे ऑफर्स हैं, इतनी सारी डील्स हैं और इतनी सुविधाएं हैं, उसके बावजूद ये मंदी के पीछे क्या वजह हो सकती है? अगर हम महंगाई कंसिडर करें तो हमारे देश को तो सात परसेंट तक की महंगाई की आदत भी है। अभी हम देख रहे हैं कि महंगाई के आंकड़े कूल डाउन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। जहां तक आप तमाम सेक्टर्स की आउटलुक की बात करें, घरों की डिमांड को लेकर बात करें, गाड़ियों की खरीदारी की बात करें, सब कुछ रिकॉर्ड हाई पर है। तो ये ऑनलाइन का बाजार क्यों मंदी में है जब चारों तरफ हम देख रहे हैं रौनक है?
तो कविता जी, <clears throat> मुझे ये ज़रूर दिख रहा है आपके डेटा से भी दैट इस क्वार्टर में एक मंदी सी आई है, लेकिन मुझे नहीं लगता दैट इसमें कोई एक ऐसा रीज़न है जिसको आप कह सकते हैं कि इसकी वजह से हुई है। मुझे नहीं लगता ऐसा कोई रीज़न है। uh, मुझे लगता है ये एक टेम्परेरी एक ब्लिप है। फंडामेंटली uh, अगर आप देखें तो मोबाइल कनेक्शन, इंटरनेट यूसेज, सब सब पैरामीटर्स हमारे इस देश के बढ़ ही रहे हैं। इसलिए मुझे नहीं लगता कि there is anything to be worried about. आपने आपने बी एन पी एल की बात की, वो भी एक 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 दौर है, एक फेज है, uh, लेकिन मुझे नहीं लगता कि उस मार्केट में कभी कमी होने वाली है, वो बढ़ता ही जाएगा। uh, ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, जो मैं, मैं पहले भी कहा था दैट अभी क्या हो रहा है दैट ये जो पहले प्राइस जो डिफरेंस हुआ करता था आपके ऑनलाइन में, वो अब जो लोकल रिटेलर्स हैं वो भी अब उसका बराबरी करते हैं। और अब आप कस्टमर को भी देखेंगे तो कस्टमर भी बहुत अब एक लिटरेट हो गया इस चीज़ में, क्योंकि अब वो क्या करता है कि ऑनलाइन का जो ऑफर आता है वही प्राइस लेके आपके दुकान के पास जाता है और बोलता है मुझे तो ये प्राइस मिलता है, और वो दुकानदार अब अपने मार्जिन कम कर वो प्राइस में बेचता है। तो क्योंकि वो वो सामान उसके बगल में उसको मिल रहा है, तो शायद वहां पर एक एक आ, मैं बोलूँगा कि कंपटीशन सा बढ़ गया है एक ऑफलाइन रिटेल और ऑनलाइन में। आ, लेकिन ओवरऑल क्योंकि आ, इस देश में एस्पिरेशंस बढ़ रही हैं, मैं जहाँ के रूरल का अगर आप ध्यान दें जहाँ पर हम हैं, एस्पिरेशन बढ़ा है, यूथ जो आपका सबसे बड़ा यूसेज है इस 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 बिजनेस मॉडल के लिए, वो एस्पिरेशनल है, एम्बिशियस, वो खरीदना चाह रहा है, वो डिजिटल हो रहा है। आपको पता है, प्लीज मुझे नहीं पता, लोगों को पता है, लेकिन छप्पन परसेंट जो इंटर इंटरनेट यूसेज होने वाला है वो रूरल से आने वाला है बाय ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन। सो अब आप सोच लीजिए दैट जब इतना इतना झुकाव होने वाला है डिजिटल पे, तो ये बहुत ही जाहिर सी बात है दैट हमारा जो E commerce का बिजनेस है वो और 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 तेजी से और ही बढ़ेगा।
चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और ऑनलाइन का एक और पैमाना जिसके हमारे में जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं, open network for digital commerce. वाणिज्य मंत्रालय की पहल से O N D C यहाँ पर डेवलप हुआ है और O N D C Flipkart और अमेजॉन जैसा ऐप नहीं है, ये प्लेटफॉर्म विक्रेता ग्राहक दोनों के लिए है। और किस तरह से ये आपकी ज़िंदगी अब मौजूदा जो ऐप्स हैं ऑनलाइन उसे आसान करेगा, इसके बारे में समझते हैं। तो O N D C कितना सुलझा हुआ एक प्लेटफॉर्म है, सेलर्स और ग्राहक को किस तरह से जो है वो कनेक्ट करेगा और किस तरह की सेवाएं आपको इसके ज़रिए मिल पाएंगी, खाना ऑर्डर करने से लेकर online shopping करने तक से लेकर कैब बुक करने से क्या क्या चीज़ें होंगी इस पर?
सो O N D C <clears throat> जैसे जैसे इसका नाम है open network for digital commerce, इसका इसका मतलब ही है दैट ये एक ओपन प्लेटफॉर्म ओपन प्लेटफॉर्म नहीं, ओपन गेटवे है और एक ऐसा नेटवर्क बनाया गया है जिसपे कोई भी सेलर और कोई भी बायर दोनों यहाँ पे आ सकते हैं, कोई भी लॉजिस्टिक्स कंपनी वो भी आ सकता है। तो इसने क्या किया है, ये जो पूरा E commerce का सप्लाई चेन है इसने इसको अनबंडल कर दिया है। इसका मतलब है पहले जो एक पूरा सप्लाई चेन एक प्लेटफॉर्म एक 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 जगह से शुरुआत से लेके अंत तक वो वो संभालता था, अब इसमें क्या हो गया, एक पूरा अंडर अंडर अनबंडल हो गया। मतलब कोई भी दुकानदार O N D C platform में अपने आप को ऑन रोल कर सकता है, कोई भी सेलर है जो बेचना चाह रहा है वो भी आ सकता है। और जब आप इस नेटवर्क पर आते हैं तो जो भी इस नेटवर्क पे रहता है वो एक दूसरे के एक दूसरे के बीच में वो लेन देन उनकी हो सकती है ना। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है ये समझने के लिए, और मेरे हिसाब से बहुत ही बड़ा पब्लिक गुड है जो जैसे हमने एक यू पी आई में इसका हर हर हम हर कोई इसका जो रेफरेंस पॉइंट देता है, इसका उदाहरण देता है, इसको हम कंपेयर करते हैं यू पी आई से, और मेरे हिसाब से बिल्कुल सही है। जैसे एक यू पी आई एक पेमेंट के लिए एक ओपन लो पेमेंट इंस्ट्रूमेंट है, पेमेंट प्लेटफॉर्म है, O N D C ऐसा ही कुछ कर रहा है कॉमर्स में। And that is why I believe that ये जो ओपन नेटवर्क है ये एक, एक तरह से कॉमर्स को डेमोक्रेटाइज कर देगा। विच इसका मतलब ये हुआ दैट आज जो कुछ ही लोग हैं जो अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और ये कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म्स पे,
तो संजीव, आप ये बताएं हमें कि अब ये जो O N D C platform है, ये आपके जोमेटो हो गए या स्विगी हो गया या किसी भी तरह के, अगर मैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की बात करूं, उससे कितना सस्ता कितना महंगा होगा? Because जो बातें चर्चा में चल रही है वो तो यही है कि यहाँ पर आपको सस्ते में चीज़ें मिल जाएंगी और zomato swiggy जो आपको तरह, तमाम तरह की चीज़ें चार्ज करते हैं, गाड़ियाँ बुक करने जाएँ तो यहाँ पे सर्च चार्जेस हो जाते हैं, इन सब से छुटकारा मिल जाएगा। हमारे तो मतलब की बात ये है जो हमारे व्यूवर्स को भी जानना है, जो ग्राहकों को जानना है, आपको और मुझे जानना है, ठीक है, इसमें कितना फ़ायदा मिलेगा?
तो आ, कविता जी देखिए, इसमें तीन चार चीज़ की फायदा है <clears throat> ग्राहक से। एक तो पहली बात है दैट हर कोई जो E commerce करना चाहता है, छोटे से दुकान, वो भी एक ऐसे प्लेटफॉर्म में आ सकता है जहां पर लोग बगल, जैसे आप आज मुझे अगर एक कोई प्रोडक्ट खरीदना है, मुझे नहीं पता, हो सकता है मेरे घर के नीचे में जो एक दुकान है वो ये बेच रहा है लेकिन मुझे नहीं पता, तो इसको हम कहते हैं डिस्कवरी। तो पहला फायदा ये है कि हमें पता लग जाएगा कि अगर मुझे कोई प्रोडक्ट खरीदना है तो मेरे बगल में एक दुकान है जो ये प्रोडक्ट बेच रहा है, पहली बात। दूसरी बात, अगर वो बगल में बेच रहा है तो उसका जो डिलीवरी चार्जेस हैं, जो लॉजिस्टिक्स हैं, वो बहुत कम हो जाते हैं, इसलिए वो आपको लॉजिस्टिक चार्जेस नहीं लगेंगे।
दूसरी बात। तीसरी बात है दैट आज के दिन में क्योंकि हमारे पास इस देश में कुछ ही प्लेटफॉर्म्स है जहां पर वो सेलर भी है और जहां से हमें खरीदना पड़ता है, तो जो कमीशंस हैं वो थोड़ा अलग अलग रेंजेस में हर कोई प्लेटफॉर्म अपना कमीशन चार्ज करता है। ओपन नेटवर्क जो नेटवर्क है इस पे वो कमीशन चार्जेस बहुत कम है और इसलिए वो जो बेनिफिट है वो कंज्यूमर को मिलेंगी, इसलिए हम जैसे हम हम कहते हैं कि हमें सस्ता मिलेगा। तो इसके बहुत बहुत रीजंस हैं सस्ता मिलने का आ, आ, कविता जी, लेकिन मेरे हिसाब से आगे जाके सबसे बड़ा सबसे जो बड़ी रीजन है ये इसलिए है क्योंकि मुझे इसमें बहुत हद तक जो मैं चीज सामान खरीदना चाहता हूँ वो शायद मैं बहुत ही बहुत बहुत अपने घर के बहुत करीबी दुकान से खरीद पाऊंगा इस नेटवर्क के जरिए से, जो कि आज शायद मुझे नहीं पता लगता। और अगर वो होता है तो जो आपको वही सामान तुरंत मिल सकती है और ऑब्वियसली जाहिर सी बात है कम प्राइस में मिलेगा, because वहां से आपके घर तक पहुंचाने में जो कॉस्ट है वो कुछ कॉस्ट नहीं। तो ये ये सब बहुत ही अलग अलग तरह के फायदे हैं कविता जी, जो O N D C platform, O N D C network platform नहीं, O N D C network हमें देगा आगे जाके।
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत बहुत धन्यवाद समय निकाला और हमारे दर्शकों को गाइड किया। आगे।